हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 05 का दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, अगर हम अपनी बुक MHI 05 के बारे में बात करें तो इस बुक के अंदर में हम भारत की अर्थव्यवस्था का इतिहास पढ़ते हैं, किस तरह से समय के साथ परिवर्तित होता हुआ एक इतिहास है अर्थव्यवस्था का, उसके बारे में हम जानकारी लेते हैं इस बुक के अंदर में। अगर आज के हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो ये लास्ट ईयर दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर है और आज 7 जून है, 8 जून को आपका MHI 05 का एग्जाम भी होने वाला है। तो ये क्वेश्चन पर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके एग्जाम के लिए। इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें 3 घंटे का टाइम मिलता है, 100 नंबर का हमारा पेपर होता है, 5 क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करने होते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमें वर्ड लिमिट को प्रॉपर फॉलो करना है आंसर लिखते समय, ठीक है। तो इस वर्ड लिमिट के साथ में ही आपको प्रॉपर नंबर मिलेगा। 500 वर्ड लिमिट का आपको एक लिमिट है आंसर लिखने का, उसी के अंदर में आपको लिखोगे तभी आपको नंबर मिलने वाला है। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। और The E Nub की पूरी टीम की तरफ से MHI 5 जिनका भी एग्जाम है कल, उनको ऑल द बेस्ट, अच्छे से कीजिएगा और अच्छे नंबर लाइएगा। चलिए आज का क्वेश्चन पेपर अपना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसको हम दो पार्ट में करने वाले हैं, ठीक है। जिसमें पहला पार्ट हमारा कहता है कि प्राचीन भारत के आर्थिक इतिहास लेखन से संबंधित नवीन दृष्टिकोण क्या है। अब देखो, आर्थिक इतिहास लेखन के अंदर में क्या कि किस तरह से आर्थिक तौर पर क्या चीज़ें घटना घट रही थी, किस तरह से क्या क्या चीज़ें हो रही थी, किस तरह से वो विकास कर रहा था या फिर डिक्लाइन कर रहा था, उसके बारे में हमें बताना है प्राचीन भारत के, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी हम हिस्ट्री का कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो नंबर ऑफ टाइम हम क्या करते हैं, उसके स्रोत के बारे में जानकारी इकट्ठा करते हैं कि कौन से स्रोत से हमें उस चीज़ के बारे में पता चल रहा है। अब देखो, प्राचीन काल के बारे में अगर मान लो आज 2014 के बारे में बात करते हैं, 2015 के बारे में बात करते हैं, 2023 चल रहा है उसके बारे में बात करते हैं कि आर्थिक इतिहास क्या है भारत का। तो आज के समय में हमारे पास इतनी सारी डाटा है। डाटा कहाँ से आ रही है भैया? सोशल मीडिया पे डला हुआ है, फेसबुक पे डला हुआ है, ट्विटर पे डला हुआ है, ठीक है, यूट्यूब पे डला हुआ है। वहाँ से डायरेक्टली जाके हम सर्च कर लेते हैं कि व्हाट वाज द इकोनॉमिक्स, ठीक है, उस समय का स्टेटस ऑफ इंडिया इन 2014। इस तरह से हम सर्च कर सकते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि इकोनॉमिक स्थिति क्या रही होगी भारत का 2014 के अंदर में, 2015 के अंदर में, या उससे पहले की स्थिति क्या रहेगी वो हमें पता चल जाता है। तो ये क्या हमारा स्रोत है कि किस तरह से हमें किस समय की जानकारी मिल रही है। पर जब हम प्राचीन भारत की बात करते हैं तो इस तरह का कोई स्रोत है नहीं कि उस समय भाई एलन मस्क ने ट्विटर खरीद लिया होगा और ट्विटर पर डाल दिया होगा, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो हमें किस पे निर्भर होना पड़ता है? तो प्राचीन ग्रंथों पर निर्भर होना पड़ता है। प्राचीन ग्रंथ जो पाली भाषा में लिखे हुए थे, प्राचीन ग्रंथ जो संस्कृत भाषा में लिखे हुए थे, उनके ऊपर हमें डिपेंड होना पड़ता है। धार्मिक ग्रंथों के ऊपर में भी हमें निर्भर होना पड़ता है, जिसके अंदर में बौद्ध धर्म, जैन धर्म के जो साहित्य हैं उसके अंदर में भी आर्थिक इतिहास का कई जगह जिक्र मिलता है। साथ साथ में जो उस समय के राजा हुआ करते थे या जो वंश थे, चाहे मौर्य वंश की बात करो, चाहे सम्राट अशोक की बात करो, तो उनके टाइम पे भी जो अलग अलग शिलालेख लिखे गए, यात्रा वृत्तांत लिखे गए जो यात्रियों के द्वारा में, उसके थ्रू भी हमें पता चलता है कि आर्थिक इतिहास किस प्रकार का रहा होगा, भारत का आर्थिक स्थिति किस प्रकार की रही होगी, उसके बारे में भी हमें जानकारी मिलती है, ठीक है। ये समझ में आता है। सबसे पहला पार्ट तो ये हमारा क्लियर होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि संस्कृत पाली जो साहित्य थे उसके महत्वपूर्ण योगदान रहता है। इसके सभी चीज़ों के बारे में जानने के लिए एक आर्थिक स्रोत के तौर पर हम जान सकते हैं कि आर्थिक इतिहास लेखन के स्रोत के तौर पर उनकी गिनती की जाती है, उनको काउंट किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पे आता है कि ईसा पूर्व जो पहली शताब्दी के अंदर में जो फसल के बारे में जानकारी सबसे ज़्यादा मिलती है हमें कि किस तरह के फसल बोए जाते थे, तो इन ग्रंथों के अंदर में जानकारी मिलती है कि गेहूँ, जौ, धान, तिल, सरसों, दाल, गन्ना, केला, इन सब तरह की फसलों का उगाया जाता था, इनको उनकी खेती की जाती थी और इनके आधार पर ही हम आर्थिक इतिहास के बारे में जानकारी लेते हैं। आज के समय में अगर हम आर्थिक इतिहास के बारे में जानकारी लेना होता है तो हम क्या कहते हैं, जीडीपी क्या है, ठीक है, ग्रोथ रेट क्या है, कितना हमारा विकास दर रहेगा इस बार का, ठीक है, इस बार का जीडीपी ग्रोथ रेट कितना है, ये सारी चीज़ें हम बात करते हैं। हमारा शेयर मार्केट कैसा चल रहा है, हमारे बैंक के अंदर में जो इंटरेस्ट रेट है वो किस प्रकार का है, इनके बेसिस पे हम काउंट करते हैं कि हमारा आर्थिक इतिहास किस प्रकार का है भारत का। पर प्राचीन काल के अंदर में खेत के अंदर में क्या पैदा किया गया, उसका पैदावार कितना हुआ, उस पैदावार का इम्पैक्ट लोगों के ऊपर में कितना पड़ा, राजा के द्वारा कौन से टैक्स लगाए गए, उनके आधार पर आर्थिक इतिहास का लेखन किया जाता था या आर्थिक इतिहास को बताया जाता था, आर्थिक इतिहास की स्थिति को बताया जाता था कि भारत के अंदर में किस प्रकार की स्थिति रही होगी। इन चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं। साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो उस समय के ग्रंथों के अंदर में फसलों से प्रचलित शब्दों के उल्लेख मिलते हैं कि अलग-अलग समय पे किस तरह के कौन से फसलों को क्या नाम से बुलाया जाता था उसका हमें पता चलता है। समय के साथ में कौन-कौन से फसलों की खेती की जाती थी उसका हमें पता चलता है। अगर आप कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अंदर में देखोगे तो वहाँ पे भी महत्वपूर्ण वो भूमिका निभाता है भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में, जहाँ पे आर्थिक इतिहास के बारे में हमें काफ़ी सारी जानकारी मिलती है। अब गाँव के अंदर में एक आबादी किस तरह से कृषि के अंदर में लगी हुई कार्य के अंदर में, और नॉर्मली उस टाइम के अंदर में आप देखोगे तो जो मेन कार्य हुआ करता था आर्थिक तौर पे जो लोग सम्मिलित होते थे वो कृषि वर्ग में ज़्यादा रहते थे, जो जिसकी जानकारी आपको कौटिल्य के अर्थशास्त्र नामक पुस्तक में भी मिलेगा, या फिर आप मेगास्थनीज की पुस्तक देखोगे तो उसके अंदर में भी, इंडिका के अंदर में भी इसका जानकारी आपको मिलेगा। जो विभिन्नता वर्ग में विभिन्नताएं होती है ना, जिसके अंदर में जैसे मान लो कोई लोहार है, सुनार है, कोई बढ़ी है, इस तरह की विभिन्नताएं बहुत कम देखने के लिए मिलता है। पर जैसे जैसे वो शहरीकरण की ओर बढ़ते हैं तब आपको ये वर्ग में विभिन्नताएं देखने के लिए मिल जाता है। जो भी ये सारे वर्ग में विभिन्नताएं भी आर्थिक इतिहास के अंदर में अपना पार्ट देती हैं और आर्थिक इतिहास के बारे में जानकारी हमें मिलता है। साथ साथ में देखोगे दोस्तों उस समय पर मुद्रा का उपयोग किस प्रकार से किया जा रहा था, गुप्त काल के अंदर में मुद्रा का किस तरह से उपयोग था, व्यापार की स्थिति क्या थी, नगरों की स्थिति क्या थी, ठीक है, मुद्रा के बारे में क्या जानकारी मिलती है, हर्षचरित जैसे जो पुस्तक थे उसके अंदर में आर्थिक इतिहास के बारे में क्या जानकारी मिलती है, इन सब के आधार पर हम भारत के आर्थिक इतिहास के बारे में बताते हैं। ये सारे नवीन दृष्टिकोण के अंदर में आ जाते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर आप ये पढ़ोगे तो पहले ही चैप्टर के अंदर में आपको डिटेल में जानकारी मिल जाती है। पहला चैप्टर पहला ही क्वेश्चन है इसका, आप थोड़ा सा अगर इसको टाइम दोगे तो अच्छे से आप समझ सकते हो कि किस तरह की चीज़ें हैं। मेनली मेरा मोटिव ये है कि क्वेश्चन को समझाना है कि क्वेश्चन क्या है। देखो अभी तक तीन एग्जाम हुए हैं आपके, M H I zero one से लेकर M H I zero four तक आपके तीन एग्जाम हुए हैं। तीन एग्जाम के अंदर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हमें क्वेश्चन ही समझ में नहीं आता है। हमें आंसर पता है किसके अंदर में आंसर ये लिखना है, पर हमें क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा होता कि क्वेश्चन है क्या, तो हम आंसर लिख नहीं पाते। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमारा मेन मोटिव ये है कि हम क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन किस तरह का है। तो पार्ट वन हमें समझ में आ जाता है। पार्ट टू के अंदर हम बात करते हैं कि प्राचीन भारत के आर्थिक इतिहास के क्षेत्र में हुए नवीन शोधों की चर्चा कीजिए। अब नवीन शोध क्या मतलब, किस तरह के जो शोध वोध किया जा रहा था ना, रिसर्च किए जा रहे थे, वो किस प्रकार के थे, उसके बारे में हम बात करते हैं। रिसर्च करने का मतलब क्या कि हमें जानकारी मिलती कैसे है, किस तरह से मिली। तो देखो, औजार, पत्थर, मिट्टी के बर्तन, इन सब के आधारों पर जो संसाधनों का उपयोग उस टाइम पे किया जा रहा था, कौन कौन से संसाधनों का उपयोग किया गया, कोई मृतदाह था जहाँ पे लोग सबों को दफनाया गया, तो वहाँ पे किस तरह की चीज़ें मिली, उसके आधार पर भी हम बताते हैं कि आर्थिक स्थिति किस प्रकार की रही होगी। अगर हम किसी गाँव का स्टडी करते कि वहाँ पे किस तरह का रहन सहन रहा होगा, कितनी आबादी रही होगी, किस तरह के फसलों को बोया जाता था, कौन कौन से फसलों का प्रमाण मिलता है, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये रहा होगा। अगर मान लो एक ऐसा खेत है जहाँ पे साल में सिर्फ एक ही बार खेती होती है और एक अपोजिट गांव सेम उसके अपोजिट गांव है जहाँ पर साल में एक बार में चार तरह की खेती होती है, ठीक है, और एक ही टाइम पे दो तीन अलग अलग तरह के फसल बोए जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा विकसित गांव कौन सा माना जाएगा? ये वाला जिसके अंदर में ज़्यादा फसल बोई जा रही है, जिसके में कम बोई जा रही है वो विकसित नहीं माना जाएगा। तो आर्थिक इतिहास के अंदर हम इन सब चीज़ों का जिक्र करते हैं जो नवीन शोध के जरिए हमें पता चलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो थोड़ा सा समझाने के लिए ये वाला पॉइंट भी यहाँ पे हम क्लियर करते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हम बात करते हैं व्यापारिक गतिविधियों से नगरीकरण किस प्रकार से जुड़ा हुआ है। अब देखो, व्यापारिक गतिविधि होती क्या है। अब देखो, दिल्ली के अंदर में मैं रह रहा हूँ, तो दिल्ली के अंदर में जहाँ पे मैं रहता हूँ वहाँ पे लोग अलग अलग जगह से आते हैं व्यापार करने के लिए। दिल्ली सदर बाजार के अंदर में मैं रहता बुराड़ी में हूँ, दिल्ली सदर बाजार में मैं जॉब करने के लिए जाता हूँ। वहाँ पे क्या होता है कि अलग अलग जगह से, कोई पंजाब से, कोई हरियाणा से व्यापार करने के लिए आता है, खरीदने के लिए आता है सामान। तो जिसके कारण से क्या है कि जो सदर बाजार के आसपास का इलाका है बहुत घनी आबादी वाला इलाका है और वो बहुत ज़्यादा विकसित हुआ। फॉर एग्जाम्पल हम मान के चलते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम लेके चलते हैं कि जैसे मान लो आज़ादपुर, जो दिल्ली आज़ादपुर है, वहाँ पे आज़ादपुर मंडी है जो एशिया की सबसे बड़ी मंडी है। आपको आज़ादपुर मंडी के अंदर में व्यापारी लोग दिखेंगे जो व्यापार करने के लिए आते हैं, अलग अलग जगह से फल बेचने के लिए आते हैं, सब्जी बेचने के लिए आते हैं, ठीक है। अब इसके आसपास का जो इलाका है वो बहुत ज़्यादा घनी आबादी वाला इलाका है, जहाँ से एक मिल सक पता चलता है हमें कि किस प्रकार से नगरीकरण विकसित हुआ। तो व्यापारिक गतिविधियों के कारण से जहाँ पे ज़्यादा चहल पहल होती है, जहाँ पे उसके कारण से भी नगरीकरण विकास होता है। और नगरीकरण का प्रमुख स्रोत व्यापारिक गतिविधियों को भी माना जाता है। आप अगर अशोक, जो सम्राट अशोक थे उसके टाइम पीरियड को अगर स्टडी करते हो, उनके टाइम पीरियड को अगर हम स्टडी करते हैं, तो हमें ये समझ में आता है कि उन्होंने क्या काउंट पॉइंट आउट किया कि जिस जगह पे ज़्यादा चहलकदमी है, जिस जगह पे ज़्यादा चहल पहल है, लोग जहाँ पे ज़्यादा स्थिर होकर व्यापार कर रहे हैं, जहाँ पर आ रहे हैं, व्यापार का केंद्र के तौर पे स्थापित हो रहा है, तो उसके आसपास के क्षेत्र को उन्होंने विकसित करने का कार्य किया, ठीक है। उसके आसपास के क्षेत्र में कॉलोनियाँ स्थापित करी, जिसके बाद से वो नगरीकरण के तौर पर विकसित हुआ, नगर के तौर पर।
विकसित हुआ और जाना गया। अगर कोई भी स्टूडेंट अगर बिहार से बिलोंग करता है तो बिहार के अंदर में पटना, ठीक है, या फिर किसी भी जिला, जो आपका मेन जिला होगा ना, वो जिला बहुत ज़्यादा विकसित होगा, जिसको हम मार्केट के तौर पे बोलते हैं कि ये मार्केट है, ठीक है। मार्केट के आसपास का क्षेत्र घनी आबादी वाला होता है, विकसित होता है और एक अच्छा एरिया के तौर पर जाना जाता है। पर उससे दूर दराज वाले जो गाँव होते हैं वो शांत एरिया होते हैं जहाँ पर लोग कम रहते हैं। तो किस प्रकार से शहरीकरण के अंदर में इंपॉर्टेंट रोल रहता है वो हम यहाँ पे बात करते हैं। एक इसके अंदर में टाइम पीरियड की बात की जाती है कि तीन सौ बीसी से लेकर छः सौ बीसी के जो मध्य नगरों का उदय हुआ उसके विकास के प्रकाश डालिए और इसके मुद्दों की चर्चा कीजिए। अब देखो इस टाइम पीरियड के अंदर में कौन कौन से, मतलब 300 से 600 ईस्वी के अगर कालखंडों के बारे में बात करते हैं तो कई सारे जो नगर थे वो अस्तित्व में आते हैं, जिसके अंदर में जो व्यापारिक मार्ग थे, जैसे जो रास्ता बनाया गया ना भैया कि इस तरीके से यहाँ पे व्यापार करने के लिए जाएंगे, तो वो व्यापारिक मार्ग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है, नगरों के उदय के लिए। अगर मान लो ये व्यापारिक मार्ग बना के दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, तो ये जो दिल्ली से होते हुए मुंबई, कोलकाता, चेन्नई जाएंगे ना, जो चार स्टॉपेज बने ना, ये चारों स्टॉपेज क्या होंगे, विकसित होते जाएंगे, क्योंकि ये व्यापारिक मार्ग के अंदर में पड़ रहे थे, ठीक है। जैसे आप यहाँ से यमुना एक्सप्रेसवे पे से जाते हो तो जो भी बीच बीच में गाँव पड़ते हैं ना, वो उसके आसपास का जो क्षेत्र है यमुना एक्सप्रेसवे के कारण से ज़्यादा विकसित हो चुका है। अगर कोई स्टूडेंट दिल्ली में रह रहा है, वो मुरथल कभी गया होगा, तो मुरथल से जैसे ही आप गुजरोगे, जो ये नेशनल हाईवे करनाल बाईपास वाला जा रहा है आपका, उससे कभी भी गुजरोगे तो वहाँ पे आसपास में जो क्षेत्र है, जो वो कभी कोई पूछता नहीं था, कोई वहाँ पे मतलब कुत्ता भी जाता नहीं था, वहाँ पे आज देखोगे तो बड़े बड़े होटल बन रहे हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन रही है। रीज़न ये क्या है कि लोग वहाँ पे अट्रैक्ट हो रहे हैं, वहाँ से अगर जब भी पास कर रहे हैं, वहाँ पे किसी को होटल की जरूरत है, किसी को रहने की जरूरत है, किसी को ठहरने की जरूरत है, तो उसका उपयोग कर रहा है, जिसके कारण से क्या है उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो यहाँ पे हम यहाँ पे बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है कि परिहार कौन थे और बृहदे अनुदानों के संदर्भ में परिहारों का क्या विश्लेषण है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले ना आपको यहाँ पे बृहदे समझना है, बृहदे होता क्या है। बृहदे मतलब क्या, ब्राह्मणों को दिया गया दान, ठीक है, जहां पर सभी ब्राह्मणों को, मतलब देखो एक बड़ी मात्रा के अंदर में ब्राह्मणों को दिया गया दान है, ठीक है, जो देखभाल करने के लिए एक व्यक्ति को नियुक्त किया गया जिसको परिहार करते हैं कि किस तरह से किस तरह से क्या चीज़ चल रहा है, किस तरह से क्या चीज़ किसको दान दिया गया, उसको नोट आउट करने के लिए एक व्यक्ति को नियुक्त किया गया जिसको परिहार के तौर पे जाना जाता है। देखो इसका जो डेफिनेशन है, जब मैं इसको फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा था तो अलग अलग जगह पे अलग अलग डेफिनेशन था। माइट भी मेरा जो यहाँ पे डेफिनेशन मैंने आपको बताया वो गलत हो सकता है, तो एक बार आप भी काउंटर चेक कर लीजिएगा कि परिहार का डेफिनेशन क्या है, और अगर मैं गलत हूँ तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने जो डेफिनेशन ढूंढा वो क्या था, ठीक है। यहाँ पे हम बृहदय के बारे में बात करें तो बृहदय अनुदान क्या होता है, ब्राह्मणों को दिया गया दान, उसको हम बृहदय अनुदान कहते हैं। ये कौन देते थे, जो भी समर्थ लोग थे, जो राजा थे, वो ब्राह्मणों को दान दिया करते थे, जिसमें भूमि दान सबसे ऊपर माना जाता था, भूदान सबसे ऊपर रहता था। और जैसे मान लो यहाँ पे पचास ब्राह्मणों को एक भूदान दिया गया, ये पूरा जो क्षेत्र है वो ब्राह्मणों का भूदान रहा, और इस क्षेत्र की जो पूरी जिम्मेदारी रहेगी जिसके अंडर में या जो पूरा क्षेत्र है ये परिहार के तौर पर जाना जाता था, ठीक है। इस तरह से ये जो पूरा क्वेश्चन है इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है, जिसके अंदर में आप बता सकते हो। और ये परिहार और ये जो बृहदेव वाला जो टॉपिक है आपका M H I zero five का, अगर लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की अगर आप वीडियो देखोगे तो उसके अंदर मैंने बहुत अच्छे से करवा रखा है, तो वहाँ से आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकाल में उत्पादन के संगठन का आलोचनात्मक परीक्षण। किस तरह से उत्पादन संगठन के रूप में विकसित हो रहा था मध्यकाल के अंदर में, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। जहां पे हम कहते हैं कि क्या किस तरह से अनुदान, मतलब ये पूरा जो उत्पादन संगठन है किस तरह से विकसित हुए, किस तरह से वो कार्य कर रहे थे, उनका पैटर्न क्या था, कृषि गत, गतिहीन क्यों मानी जा रही थी उस टाइम पर, जो कृषि व्यवस्था थी, भारतीय कृषि व्यवस्था उस समय पर गतिहीन मानी गई मध्यकाल के अंदर में। तकनीकी लगातार विकसित हो रहे थे, जो तकनीक था धीरे धीरे विकसित किया जा रहा था उस टाइम पीरियड के अंदर में। गतिहीन क्यों? क्योंकि तकनीक नहीं होने के कारण से वो रुक गई थी, पर धीरे धीरे जब तकनीक में परिवर्तन आता है तब गतिहीन मतलब वो तेजी से बढ़ने की कोशिश की जाती है, मतलब आगे विकास होता है कृषि का। यहाँ पे प्रयुक्त तकनीक के सहारे ही उसको मतलब आ, मतलब फसलों को ढोना, फसलों को बोना और नए नए चीज़ों का उपयोग किया जा रहा था, नए नए तरीके से फसलों को उगाया जा रहा था। इसके अंदर के कारण से क्या होता है, तकनीक के उपयोग के कारण से क्या होता है, उत्पादन के ऊपर में इंपैक्ट डलता है। अगर हम उत्पादन की बात करते हैं कि उत्पादन बढ़ेगा क्या, उत्पादन मतलब क्या, प्रोडक्टिव, जो भी मतलब आप किसी खेत के अंदर में जो भी अनाज बोए हो किस तरह से प्रोडक्शन हो रहा है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। प्रोडक्शन कैसे बढ़ सकता है कि आप कितने अच्छे तरीके से खेती कर रहे हो, ठीक है, किस तरह से क्या चीज़ें वर्क किया जा रहा है, किस तरीके से उसके ऊपर हम ध्यान दे रहे हैं जिसके कारण से हमारा उत्पादन बढ़ेगा। तो मध्यकाल से पहले आप देखोगे तो तकनीकी तौर पर हम बहुत ज़्यादा पुअर थे, ठीक है, जिसके कारण से हमारा फसल वसल उतनी जो भी कृषि व्यवस्था थी उतनी अच्छी नहीं थी। पर मध्यकाल के अंदर में हम धीरे धीरे अपने औजारों को विकसित करते हैं, तकनीकी तौर पर हम आगे आते हैं, जिसके बाद क्या होता है, उत्पादन स्तर के अंदर में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हमें देखने के लिए मिलती है। और संगठक आधार पर हम उसकी बात करते हैं तो जैसे किस तरह से विकसित हुआ, अब एक व्यक्ति की हम बात नहीं कर रहे, अलग अलग जगहों पर भी इसका इंपैक्ट देखने के लिए मिलता है। जहां पर आप देखोगे राजस्थान, गुजरात, पंजाब, इन सब जगहों पर भी जो उत्पादन स्थिति थी उसके अंदर में विकास देखा जाता है। ऐसा तो है नहीं ना कि एक जगह पे जो तकनीक है वो विकास किया, दूसरी जगह पे नहीं किया। तो उस समय पे जब एक टाइम पीरियड के अंदर में जब तकनीक का विकास होता है तो उसका इंपैक्ट पूरे भारत के अंदर में जो भी उत्पादन स्थल थे वहां पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। इसके अंदर में आप बताओगे जैसे लोहे का उपयोग के बाद में क्या परिवर्तन आया, उससे पहले किस प्रकार से लकड़ी का उपयोग कर रहे थे तो क्या उत्पादन स्तर था, लोहे का जब उपयोग करते तो किस तरह का परिवर्तन आता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। साथ साथ में जैसे पहले क्या होता था, उनको रखने के लिए किस तरह का इंतजाम किया जाता था, अब बाद में जब मध्यकाल के अंदर में आते तो बड़े बड़े जो मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे या फिर बड़े बड़े मृत भांड मिले हैं जिसके अंदर में उत्पादन के जो फसल हुआ करता था वो अनाज हुआ करता था, उनको रखने की जगह थी। तो क्या परिवर्तन आया, किस तरीके से दोनों चीज़ें चल रही थी, उसको आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे वाला क्वेश्चन भी हमारा खत्म होता है। जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है वो टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन है, आप इजीली कर सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम बात करते हैं कि मध्यकालीन भारत में समुद्री व्यापार और इतिहास लेखन का मूल्यांकन कीजिए। आप समुद्री व्यापार होता क्या है, तो समुद्र में किस तरह से व्यापार किया जा रहा है।
जो ये पूरा टाइम पीरियड है सोलहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के बीच के बारे में बात करते हैं, जहां पर क्या होता था, पूरे यूरोपियन देश, जो यूरोपियन की अलग अलग कंपनियां थी वो भारत की ओर आगमन करती हैं और भारत के जो समुद्री मार्ग है उसकी खोज पर वो निकलती हैं, जिसमें सबसे मेन मोटिव क्या रहता है, व्यापार करना, ठीक है, व्यापार करना और भारत को एक्सप्लोर करना, जिसके अंदर में भारत के अंदर में से मसालों की खोज करना, रेशम का वो रेशम के रेशम के व्यापार को इंपॉर्टेंस देना, ये सारी चीज़ें रहती हैं भारत की खोज में, जो यूरोप से बहुत सारी कंपनियां भारत की ओर निकलती हैं, ठीक है। जिसके अंदर में आप देखोगे पश्चिमी हिंद महासागर, पूर्वी बंगाल खाड़ी और जो भी बंदरगाह थे भारत के, जो भी तटवर्ती इलाके थे, वहाँ पर सबसे ज़्यादा उनकी रीचेबिलिटी बढ़ती है। तो किस प्रकार से समुद्री व्यापार रहा, किस प्रकार से समुद्री व्यापार फल फूल रहा था, किस तरह से व्यापार किया जा रहा था, व्यापार करने के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग किया गया, ठीक है, लेन देन की प्रक्रिया क्या रही, उन सब चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे बताना है, जिसके अंदर में हम बात करेंगे, पूरा आर्थिक इतिहास लेखन हो जाएगा हमारा, ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर हम बात करते हैं कि वनस्पति के परंपरागत अधिकारों का वर्णन कीजिए और औपनिवेशिक हस्तक्षेप के परिणाम स्वरूप इनके अधिकारों की में क्या परिवर्तन है उसके बारे में बताना है। देखो वनस्पति में बोल रहे थे यहाँ पे वनवासी, सॉरी यहाँ पे माफ कीजिएगा, वनवासियों के जो परंपरागत अधिकार थे, जैसे वनवासी कौन होते हैं, तो जंगलों में रहने वाले लोगों को हम वनवासी के तौर पे कहते हैं। तो वनवासी के परंपरागत अधिकार क्या थे? अब देखो मैं मान लो जंगलों में रह रहा हूँ, मेरा पूरा वहाँ पे पालन पोषण हुआ, मैं वहीं पे पला बड़ा, सब कुछ हुआ, एक तरह से मैं जंगल में ही पैदा हुआ, जंगल में ही मरने वाला, ऐसा सीन है। तो उसके अंदर में क्या होगा कि जंगल को अपना घर समझेगा, ठीक है, अपना घर समझेगा, जंगल में जो भी कुछ हो रहा है वो अपना मान के चलेगा किस तरीके से। आपने हज़ारों मूवियाँ इसके ऊपर में बनी हुई देखी होगी, तो ठीक है। तो जंगल के जो लोग रहने वाले लोग थे वो अपने आप को जंगल का ही मानते थे, जंगल ही उनका घर था। पर जब औपनिवेशिक टाइम पीरियड आता है तो वहाँ पे वो जंगलों में हस्तक्षेप करते हैं। हस्तक्षेप का मेन रीज़न क्या होता है, एक तरह से स्वार्थ देख सकते हो, जहाँ पे वो लकड़ी के लिए, अलग अलग खनिज पदार्थ के लिए, ठीक है, अलग अलग तरह की चीज़ों के लिए वहाँ पे जंगलों में हस्तक्षेप करते हैं, जिसके लिए वो कानूनी व्यवस्था का सहारा लेते हैं और मतलब जोर जबरदस्ती से उन लोगों को हटाने की कोशिश की जाती है। जिसके बाद ये भी किया जाता है कि जो जंगलवासी होते हैं, जो वनवासी होते हैं, वन में रहने वाले जो वासी हैं, उनके लिए कुछ शर्तें लाई जाती हैं। जैसे लकड़ी उनको चाहिए चाहिए जंगल से, क्योंकि जंगल पे ही निर्भरता है उनके अनाज के लिए, लकड़ी के लिए, उनके भोजन के लिए, ठीक है, वो सारी तरह से निर्भरता जंगल पे ही है, उनके वन पे ही है। तो उनके लिए क्या किया गया कि उनको एक लिमिट दिया गया कि आप इतना लकड़ आप जाके ला सकते हो, जिसके बेसिस पे आप अपना खाना बना सकते हो या जो भी कर सकते हो, आप ये कार्य इतना कर सकते हो, इतना फल को इकट्ठा कर सकते हो। अगर किसी का जानवर है जो चारगाह के लिए चराने के लिए जा रहा है, तो दो तरह से बांट दिया गया कि आप रेगुलर वाले हो या कभी-कभी वाले हो, किस तरह के चारगाह आपका व्यापार है या क्या है, किस तरीके से आप चरा सकते हो, कितने दूर में चरा सकते हो। तो इस तरह से चीज़ें सेट करने की कोशिश की गई। इसका मेन मोटिव क्या था कि जंगलों पर अपना हस्तक्षेप करना, जंगलों के ऊपर अपना अधिकार करना, ठीक है, जंगलों को स्वतंत्र रूप से काटना। तो ये सारी चीज़ों के कारण से वनवासियों के जो परंपरागत अधिकार थे उसके ऊपर में हस्तक्षेप करने की कोशिश, उसको तोड़ने की कोशिश की जाती है यहाँ पर, ठीक है। तो आपको पूरा यहाँ पे जो औपनिवेशिक काल के अंदर में क्या पूरा रहा, हस्तक्षेप करने के बाद क्या इंपैक्ट रहता है, किस तरह के कानून बनाए जाते हैं जंगलों को लेकर, आपको ये यहाँ पे डिफाइन करना रहता है। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर में हम बात करते हैं कि अठारहवीं शताब्दी और उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारतीय जो लघु लघु उद्योग थे, जो छोटे छोटे फार्म उद्योग थे, वो किस प्रकार से परिवर्तन करते हैं, किस प्रकार से वो आगे बढ़ते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। लघु उद्योगों के बारे में अगर बात करोगे तो उस समय पे जो भारत के जो समुद्री व्यापार थे, यूरोपियन के अंदर में जो स्थिति थी वो बहुत मजबूत होती दिखती है। व्यापार के उत्पादन के मध्य अनुबंध और अधिक मजबूत होता चला जाता है। साथ साथ में आप देखोगे उत्पादन का फैलाव होता है, बड़ी मात्रा में फैलाव होने देखने के लिए मिलता है। व्यापार के बिचौलियों का भूमिका बढ़ जाती है, जो बिचौलिए होते हैं, मीडिएटर होते हैं, उसकी भूमिका बढ़ जाती है। बाजारों का सर्वे केंद्र के तौर पे बढ़ जाता है, जो केंद्र बनते हैं बाजारों के अंदर में कि यहाँ पे यहाँ पे बिकने वाला है, उनकी केंद्रों की मात्रा बढ़ जाती है। उत्पादन गुणवत्ता के अंदर में मानवीकरण बढ़ जाता है, जो मानव लोग होते हैं उनके अंदर में उनको ही लगा दिया जाता है कि भाई चेक करो किस तरह से क्या चीज़ें हैं, तो वहाँ पे मानवीकरण बढ़ जाता है उत्पादन गुणवत्ता के अंदर में। साथ साथ में आप देखोगे कुछ प्रमुख निर्यात केंद्रों का बनाए जाते हैं, निर्यात और आयात केंद्र स्थापित किए जाते हैं जिसके आधार पर व्यापार किया जाता है। और जितने भी तटवर्ती इलाका थे उनके अंदर में उनको विकसित किया जाता है, वहाँ पे किस तरह से व्यापार के लिए केंद्र बनाए जा सकते हैं, किस तरह से स्थापित किए जाते हैं केंद्रों को, उसके बारे में बात की जाती है। तो ये अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी क्या था, पूरी इस तरह की शताब्दी थी जहाँ पे यूरोप से बहुत बड़ी मात्रा में व्यापार के लिए लोग आ रहे थे और भारतीय लोग अट्रैक्ट हो रहे थे। तो इस पूरी व्यवस्था को आपको बताना है कि भारतीय लघु उद्योग जो छोटे छोटे इंडस्ट्री थे वो किस प्रकार से मूव ऑन कर रहे थे, किस प्रकार से उसके अंदर में परिवर्तन आ रहा था, उसके बारे में हमें यहाँ पे बताना होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में हम बात करते हैं कि 1960 के दशक में आई चुनौतियों का भारतीय अर्थव्यवस्था पे किस प्रकार का, मतलब किस प्रकार सामना किया। अब 1960 का जो दशक है वो है क्या, तो 1960 के दशक में आप मान के चलो हमें भारत को आज़ादी मिल चुकी है। आज़ादी मिलने के पश्चात भी क्या था कि जो भारत की अर्थव्यवस्था थी ऐसा लग रहा था कि अब स्थिर है, अब आगे बढ़ेगी, विकास के लिए जाएगी, पर वो एक तरह से संकीर्ण होती चली जाती है, छोटा होता चला जाता है। इसके कई सारे रीजन देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहले क्या रहता है, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ छियासठ का जो टाइम पीरियड है, उस टाइम पीरियड के अंदर में हम भारत एक युद्ध उन्नीस सौ बासठ का युद्ध लड़ चुका होता है। उन्नीस सौ पैंसठ उन्नीस सौ छियासठ के अंदर में भारत के अंदर में खराब मौसम के कारण से जो फसल होती है वो बहुत ज़्यादा बर्बाद होती है, किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। उसके बाद में जो फसल की खाद्य उत्पादन का जो स्तर था वो बहुत ज़्यादा गिरावट आता है। उसके बाद में इन्फ्लेशन देखने के लिए मिलता है, मुद्रास्फीति देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण से भी भारत को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। मुद्रास्फीति के कारण से जो नियंत्रण रखा गया था मुद्रास्फीति के लिए कि इतना नियंत्रण रह सकता है, वो बहुत ज़्यादा नीचे गिर जाता है। साथ साथ में देखो कि मुद्रास्फीति के स्थिति के साथ साथ में उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर में चीन और पाकिस्तान से युद्ध लड़ा जाता है, जो जिसका इंपैक्ट डायरेक्टली भारतीय अर्थव्यवस्था के ऊपर में देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद भी उन्नीस सौ पैंसठ के बाद भी कई तरह की बीमारियां, कई तरह का जो दौर रहा वो संघर्ष भरा रहता है, ठीक है, जो राजनीतिक उथल पुथल भी भारत के अंदर में चल रही होती है। उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर में बांग्लादेश से वापस से युद्ध होता है, जो बांग्लादेश की आज़ादी की जाती है। उसके बाद में दस मिलियन शरणार्थी को भारत के ऊपर बोझ झेलना पड़ता है, जो बांग्लादेश से आ रहे थे, ठीक है, दस मिलियन शरणार्थियों का बोझ भारत को झेलना पड़ता है। तो इन सभी चीज़ों का इंपैक्ट भारत के ऊपर में डायरेक्टली इनडायरेक्टली उनकी इकोनॉमी के ऊपर में पड़ रहा था। तो ये सारी चीज़ हम डिफाइन करते हैं। ये तो मैंने कुछ चीज़ें बताई, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो भारत की राजनीतिक उथल पुथल उथल पुथल और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का इम्पैक्ट, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे दिखाने के लिए मिल जाता है।
ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन पेपर यहाँ पे हम एंड करेंगे। टोटल 10 क्वेश्चन आते हैं, 9 क्वेश्चन हमने कर लिया है। जो 10वां क्वेश्चन आपका टिप्पणी बेस है, आप उसको ईजिली कर सकते हो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पेपर एंड करते हैं। दोस्तों अभी बारह बज के बाईस मिनट हो रहा है। सच कहूँ तो ये वीडियो मेरे से बन नहीं पा रही थी। ऐसा नहीं है कि एक वीडियो का जो क्वेश्चन है वो बना आ, मतलब टफ है या आ नहीं रहा था, बट अंदर से मैं बना ही नहीं पा रहा था, पता नहीं क्यों, क्या रीज़न है। मैं बहुत बार ट्राई किया, ऑलमोस्ट मान सकते हो आप वन फिफ्टी से ज़्यादा, वन फिफ्टी टाइम, मतलब डेढ़ सौ से ज़्यादा बार मैंने इस वीडियो को बनाने का कोशिश किया, बट बन नहीं पा रहा था। और इस बार भी जो मैंने ट्राई किया, मतलब मैं I am not satisfied with this video. ठीक है, अंदर से संतुष्टि नहीं मिल रही कि मैंने अच्छा वीडियो बनाया है, बट मजबूरी है मेरी कि मैं अपलोड कर रहा हूँ। आई होप सो आपको समझ पाओगे कि मैं क्या किस तरह का कंडीशन फील कर रहा हूँ। ठीक है, तो बस मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि कल आपका एग्ज़ाम है 8 जून को। तो ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से। मैं ट्राई करूँगा कि मैं मॉर्निंग में एक अच्छी वीडियो डाल सकूँ जिससे आपका एग्ज़ाम अच्छे से हो सके और आपको कुछ तैयारी करने का मौका मिल सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. मुझे बस सपोर्ट करना कि जिससे मैं वीडियो बना सकूँ। Bye bye, take care, all the best.